नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मेघा हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं the news launcher. क्या कर्नाटक में आरक्षण को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस पर जो आरोप लगाया है, क्या वो सच है? क्या सचमुच कांग्रेस अल्पसंख्यकों को देश की संपत्ति देने वाली है? क्या सचमुच मुसलमानों को पिछड़े वर्गों के अधिकार छीन कर मुसलमानों को आरक्षण दिया जाएगा? दोस्तों, आज इस वीडियो में हम यही चर्चा करेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी देश को किस प्रकार से मूर्ख बनाने का काम कर रही है। तथ्यात्मक तौर पर तो बिल्कुल गलत है, सो है, लेकिन लोगों को भ्रम में रखकर देश को तोड़ने की कैसे ये प्रयास कर रहे हैं, उससे आज पर्दाफाश करेंगे। दरअसल कर्नाटक में आरक्षण को लेकर आपने सुना होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के टोक से ये बात कही कि कांग्रेस पिछड़े वर्ग के अधिकारों का हनन करना चाहती है, कांग्रेस पिछड़े वर्ग के अधिकार से छीनकर, आरक्षण छीनकर मुसलमानों को देना चाहती है। और साथ ही साथ प्रधानमंत्री ने उस रैली में एक बहुत बड़ा आरोप लगा दिया कांग्रेस पर, ये कहते हुए कि अगर कांग्रेस सत्ता में 2024 में आती है तो वो अल्पसंख्यकों को फायदा पहुंचाएगी। वो जिस प्रकार से आरक्षण पिछड़े वर्गों से छीन कर मुसलमानों को दिया गया, उसी प्रकार से देश के मंगलसूत्र, इस्तेमाल किया गया है शब्द मंगलसूत्र को पिछड़े वर्गों में, अल्पसंख्यकों में बांट देगी। कहने का मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसा दांव खेला है जिससे ओबीसी और मुसलमानों के बीच में फूट डाल दी जाए, यानी साफ तौर पर पोलराइजेशन, तुष्टीकरण का प्रयास किया गया है। लेकिन इस पर बैकफायर किया है कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने। सिद्धारमैया ने बताया है कि प्रधानमंत्री का वो झूठ पर्दाफाश करके रख दिया है देश के सामने कि असल में कर्नाटक में आरक्षण लाने वाली कांग्रेस नहीं बल्कि जनता दल एच डी देवगौड़ा थे, जो अभी भारतीय जनता पार्टी के साथ अलायंस में है, गठबंधन में है और चुनाव बीजेपी के साथ लड़ रहे हैं। तो ऐसे में सिद्धारमैया ने देवगौड़ा पर ही सवाल खड़े कर दिए कि क्या आप भारतीय जनता पार्टी के साथ अब चुनाव लड़ रहे हैं तो क्या आरक्षण को लेकर आपकी जो सोच है, आपकी जो मानसिकता है, आपका जो स्टैंड है, अभी भी वही है? दरअसल उन्नीस सौ पचानवे में टू बी कैटेगरी को इंट्रोड्यूस किया जाता है, लाया जाता है, जिसके तहत मुसलमानों को चार प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान प्रदान किया जाता है। यानी कि वो आरोप जिसके तहत भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस को बदनाम करने का प्रयास कर रही है, जिसकी वजह से ओबीसी और मुस्लिम मतदाताओं के बीच तुष्टीकरण करके भारतीय जनता पार्टी अपनी पार्टी को फायदा पहुंचाना चाहती है, वो पूरा का पूरा तथ्य ही गलत है। यानी कि कर्नाटक में आरक्षण लाने वाली कांग्रेस पार्टी नहीं बल्कि अब भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दल जनता दल सेक्युलर के एच डी देवगौड़ा थे।
उन्नीस सौ पचानवे में ये उनके द्वारा लाया गया है और अब भाषणों में जगह-जगह तथ्यात्मक तौर पर प्रधानमंत्री narendra modi जहर घोलने का काम तो कर रहे हैं, झूठ अफवाहें फैलाने का काम तो कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पर एक ऐसा आरोप लगा दे रहे हैं जिससे न केवल विपक्षी दल को खत्म करने के लिए विपक्षी दल पर ये आरोप लगाए जा रहे हैं ताकि वो चुनाव में न जीते, बल्कि इसका प्रभाव जो है वो पिछड़े वर्गों को तोड़ने का है, यानी मुस्लिम और ओबीसी वर्ग के बीच में दरार आ जाए, वोटों का वोटों का विभाजन हो जाए और इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी तुष्टीकरण की राजनीति करके सत्ता में आना चाहती है। अब सीतारमैया ने देवगौड़ा पर प्रश्न लगाए, प्रधानमंत्री Modi पर भी प्रश्न लगाए कि क्या वो तथ्यात्मक रूप से अनभिज्ञ है, क्या वो इग्नोरेंट है? निश्चित तौर पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि देश के प्रधानमंत्री को ये तक नहीं पता जो प्रधानमंत्री ये दावा कर रहे हैं कि आंध्र प्रदेश में किसी कारणवश कुछ मजबूरी के कारण वो आरक्षण नहीं ला पाई। हालांकि उनका पूरा यानी कांग्रेस पर आरोप लगा रहे हैं प्रधानमंत्री कि आंध्र प्रदेश में भी कांग्रेस चाहती थी कि मुसलमानों को जो है पिछड़े वर्गों का अधिकार छीनकर आरक्षण दे दिया जाए। ये आरोप जो लगा रही है, इस पर पलटवार करते हुए सीतारमैया कहते हैं कि क्या प्रधानमंत्री narendra modi को ये बात भी नहीं पता कि किसी भी कानून में संशोधन करने के लिए दोनों जो हाउसेस है उसकी मंजूरी, दोनों हाउसेस में वो चीज पास होना जरूरी है, वो विधेयक पास होना जरूरी है। तो किसी भी संशोधन में बिना दोनों हाउसेस, दोनों सदनों की मंजूरी के कैसे कोई संशोधन किया जा सकता है? लेकिन फिर भी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, दक्षिण भारत में मुसलमानों को फायदा पहुंचा रही है कांग्रेस, ऐसा आरोप, झूठे बयानबाजी और भ्रम की स्थिति भारतीय जनता पार्टी और खास तौर पर भारतीय जनता पार्टी के ही प्रधानमंत्री narendra modi जी लगा रहे हैं। सीतारमैया ने क्या कहा है और पूरा तथ्य जो पेश किया है आरक्षण से संबंधित, वो आज आपको इस वीडियो में सुनना बहुत जरूरी है ताकि आपको पता चल सके कि चुनावी मुद्दे के अभाव में आज भारतीय जनता पार्टी ने राजनीति का स्तर इतना गिरा दिया है कि वो देश में चुनाव के माध्यम से लोकतंत्र को मजबूत बनाने की बजाय ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता को मेंटेन करने की बजाय देश में नफरत घोलकर सत्ता में आने का काम करना चाहती है। सीतारमैया ने वास्तविक में एक्चुअल स्टेटमेंट्स क्या दिए हैं वो सोशल मीडिया एक्स पर उन्होंने ट्वीट किया है और उस ट्वीट को सबसे पहले मैं पढ़कर सुनाती हूं और एक-एक करके आपको समझाती हूं कि भारतीय जनता पार्टी का झूठ कर्नाटक में आरक्षण को लेकर जो आरोप कांग्रेस पर लगाए गए हैं वो खुद भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दल लेकर आए थे और अब कांग्रेस का घेराव किया जा रहा है उस पर। और ना केवल कांग्रेस का घेराव किया जा रहा है, इसीलिए समस्या है। समस्या ये है कि आप तथ्यात्मक रूप से एक बात झूठ बोल रहे हैं, लोगों को भ्रम की स्थिति में डाल रहे हैं और दो समुदाय के बीच जो है गलत फहमियां ला रहे हैं, दूरियां लाने का काम कर रहे हैं। क्या कहा सीतारमैया ने, सीधा आपको पढ़ाती हूँ, स्क्रीन पर नजर डालिए। सीतारमैया कहते हैं, Prime Minister Narendra Modi's claim that the Congress has transferred the reservation quota from backward classes and Dalits to Muslim is a blatant lie.
It stems from ignorance but also indicative of its of desperation born from a fear of defeat. No leader in the history of our country has ever demeaned the office of the Prime Minister to such a low level. Being in the position of responsibility, Prime Minister Narendra Modi must either substantiate these irresponsible allegations with evidence or apologize to the nation. कहने का मतलब है कि प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में आज सरकार इतनी नीचता तक आ चुकी है, राजनीति के स्तर को इतना नीच कर चुकी है, और ये पहली बार ही ऐसा हो रहा है पूरे इतिहास में कि भारतीय जनता पार्टी, या मैं कहूं कि देश को एक ऐसा प्रधानमंत्री प्राप्त हुआ है जो नीचता तक उतर आया है, फॉल्स क्लेम कर रहा है, झूठी बातें बना रहा है, भ्रम फैला रहा है, बजाय इसके कि वो चुनावी मुद्दे पर, घोषणा पत्र के दम पर लोगों को आकर्षित करने का काम करे। अपने साढ़े नौ दस साल में जो उन्होंने काम किया है, जो उनकी उपलब्धियां हैं, वो गिनवाए। अब उपलब्धियां गिनाने के लिए उपलब्धियां करना भी जरूरी है। उपलब्धियां देश में तो हुई नहीं है, बढ़ती महंगाई तो कोई उपलब्धि नहीं है, देश की बढ़ती बेरोजगारी कोई उपलब्धि नहीं है, हंगर इंडेक्स में जो हमारा स्थान है, हैप्पीनेस इंडेक्स में जहां पर है, क्या ये सब उपलब्धि है? निश्चित तौर पर नहीं। तो आज भारतीय जनता पार्टी इतना मजबूर हो चुकी है कि उन्हें तुष्टिकरण की राजनीति चुननी पड़ रही है। सिद्धारमैया आगे क्या कहते हैं वो भी आपको पढ़ाती हूँ, स्क्रीन पर नजर डालिए एक बार फिर से। Where has the Congress stated that it would take away reservations from backward classes and SC/STs to give them to Muslims? Which state government under the Congress has implemented such a policy? Is there any official government document related to this? Prime Minister Modi must present all these details before the nation. यानी कि सिद्धारमैया ने पूछा है कि कांग्रेस ने ऐसा कब कहा कि वो पिछड़े वर्ग एससी एसटी दलित के अधिकारों को छीन कर मुसलमानों को बांटेगी, या कोई ऐसा राज्य हुआ है जिसमें इस प्रकार का आरक्षण दिया गया है कि हम एससी एसटी के राइट्स को में से ही जो है मुस्लिम्स को हम दे दे। मतलब ये लेकर देने वाला काम कांग्रेस ने कहीं भी नहीं किया है। तो prime minister narendra modi अगर अपने भाषणों में कांग्रेस पर ऐसे आरोप लगा रहे हैं, इतने बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, तो प्रधानमंत्री को सारे सबूत जनता के बीच में लाने चाहिए। और सीधी साफ बात है, सिद्धारमैया ने जो बात कही है कि क्या ऐसा प्रॉमिस किया गया है, क्या किसी राज्य में ऐसा कांग्रेस लेड राज्य में हुआ है? अगर हुआ है तो प्रधानमंत्री सबूत दे। और साथ ही साथ सिद्धारमैया ने यह भी पूछा है कि क्या कोई आधिकारिक औपचारिक दस्तावेज है जिसमें कांग्रेस ने इसका दावा किया हो, या प्रधानमंत्री जिस आधार पर यह आरोप लगा रहे हैं उसकी बुनियाद क्या है, वो सामने रखे देश के सामने। सिद्धारमैया आगे कहते हैं, constitutional reservations can not be arbitrarily amended. Revisions to reservations can only be made based on the reports from social and economic surveys. Moreover, state governments do not have the authority to modify reservations for the scheduled caste and tribes. Such amendments requires the approval of both the houses of parliament. The fact that a prime minister lacks even the basic knowledge is truly tragic for our country.
अब यही बात कही गई है कि किसी भी रूप में संशोधन जो अपनी मर्जी से नहीं कर सकते, कोई तानाशाही नहीं चल रही कि आपके जो मन में आया वो कर दिया जाएगा। कहने का मतलब है कि अगर भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पर आरोप लगा रही है कि वो मनमाने ढंग से संशोधन कर रही है, तो अगर आप संविधान को थोड़ा भी जानते हैं तो आपको ये मालूम होगा कि संशोधन करने के लिए आपको दोनों सदनों से जो है विधेयक को पास करना होता है। तो प्रधानमंत्री यहाँ पर पूरी तरीके से तथ्यात्मक तौर पर फेल हो जाते हैं। तो क्या देश के प्रधानमंत्री को ये तक नहीं पता कि किस प्रकार से एक संशोधन होता है? और अगर पता है तो वो देश को भ्रम में डालने का काम क्यों कर रहे हैं? और अगर नहीं पता है तो बहुत ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है कि देश को ऐसा प्रधानमंत्री प्राप्त हुआ है जिसको ये तक नहीं पता कि देश में संशोधन कैसे होता है। साथ ही सिद्धारमैया और कांग्रेस ने बार-बार जाति जनगणना को लेकर बार-बार एम्फेसिस किया है, जोर डाला है कि देश में अगर सचमुच रिजर्वेशन करना है, आरक्षण करना है, तो उससे पहले हम, हमें ये मुआयना करना होगा कि किस कास्ट, किस जाति का कितना प्रतिशत है और उसी प्रतिशत के आधार पर भागीदारी देने का काम किया जाएगा। इसीलिए बार-बार इस इकोनॉमिक सर्वे की बात की जा रही है, जातिगत सर्वे की बात की जा रही है और उसी जातिगत या इकोनॉमिक सर्वे के आधार पर ही आरक्षण दिया जाएगा। तो इस प्रकार के भारतीय जनता पार्टी के आरोप बेबुनियाद नजर आते हैं। सिद्धारमैया आगे लिखते हैं, It's true that in Karnataka Muslims have been included in the 2B category for backward classes. This is not something done now. It has been based on the reports on the Backward Classes Commission starting the LG Havanur in 1974. This reservation has been placed for the past 3 decades. Neither the bjp government previously in power at the state nor the Narendra Modi-led union government has been in power for the 10 years has questioned this, this reservation. Moreover, no one, including the bjp, has challenged it in the court. कहने का मतलब है कि अभी आरक्षण लागू नहीं कर दिया गया, ये रिकमेंडेशन से, ये कमीशन के द्वारा जो रिपोर्ट्स आई है उस पर बेस्ड है। तो इतने 3 दशकों से अगर आरक्षण था तो प्रधानमंत्री narendra modi ने पहले क्यों नहीं सवाल उठाए? ना प्रधानमंत्री narendra modi ने, ना उनके गठबंधन के किसी भी पार्टी ने और ना किसी भी नेता ने इस पर ऐतराज जताया कि आखिर आरक्षण क्यों है। और अब अचानक चुनावी माहौल को देखते हुए इनको आरक्षण से संबंधित इतनी ज्यादा क्या उत्तेजना हो गई, इतना ज्यादा आत्मज्ञान क्या हो गया, इतनी ज्यादा चिंता क्यों सताने लगी कि देश के देश में आरक्षण हो रहा है, अगर भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं दिया जाएगा, कांग्रेस को लाया जाएगा तो देश भर में दलितों, पिछड़े वर्गों का अधिकार छीनकर, अ, मुसलमानों को दे दिया जाएगा। इस प्रकार की बातें अब क्यों की जा रही है जब 3 दशकों से रिकमेंडेशन रिपोर्ट्स की आ रही थी, उस पर बेस्ड आरक्षण भी लागू हो गया, तब भारतीय जनता पार्टी के नेता के मुंह से एक शब्द तक नहीं निकला। It appears that pm modi has overlooked how the Basavaraj Bommai government, with the sole intention of dividing votes based on the religion before the last assembly elections, attempted to arbitrarily amend the reservation and got reprimanded by the Supreme Court. The apex court had issued a stay on the decision to cancel the 4% reservation for Muslims. The Supreme Court ordered that the revised reservation should not be implemented until further notice. It is regrettable that even such important information has escaped the attention of Prime Minister.
यही बात कही गई है जो चार परसेंट आरक्षण की बात मैंने आपको बताया कि किस तरीके से टू बी कैटेगरी को इंक्लूड किया जाता है और उसके बाद चार प्रतिशत आरक्षण देने की बात होती है और आरक्षण दिया जाता है। लेकिन उसके बाद जब इसे लागू किया जा रहा था तो उसको रोकथाम सुप्रीम कोर्ट ने किया था। लेकिन ये बेसिक इंफॉर्मेशन भी प्राइम मिनिस्टर narendra modi को नहीं पता है। इस पर सिद्धारमैया चिंता जताते हैं। In Karnataka the previous BJP government has announced an increase in the reservation for scheduled caste from 15 to 17 percent and from scheduled tribes from 3 to 5 percent. They also claim to have written to the union government about this. However, on March 14, 2023, the Minister of Social Justice and Empowerment, Narayana Swamy, informed the Lok Sabha that neither had such a letter been received from the state's BJP government, nor was there were any proposal to increase reservation under consideration. Did Prime Minister Narendra Modi not take note of this decision? अब कहा जा रहा है कि कर्नाटक में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी तो उस समय ये बात छिड़ी थी कि दलितों के जो पिछड़े वर्ग है, एस सी एस टीज है, उनके आरक्षण का जो प्रावधान है उसमें इंक्रीमेंट किया जाए। लेकिन उस इंक्रीमेंट वाला जो रिकमेंडेशन हुआ था वो यूनियन गवर्नमेंट के पास भेजा जाता है। हालाँकि यूनियन, यूनियन गवर्नमेंट और कोर्ट इस बात से बाद में इनकार कर देती है कि ऐसी कोई भी रिकमेंडेशन उन तक नहीं पहुँची है। तो सीधा सवाल सिद्धारमैया प्रधानमंत्री से पूछते हैं कि क्या सचमुच उनके पास रिकमेंडेशन नहीं पहुँची थी, और वो भी उस समय जब भारतीय जनता पार्टी ही गवर्न कर रही थी स्टेट को। I am eager to know the opinion of Modi's new ally, Shri H.D. Deve Gowda. Shri Deve Gowda, who once boasted the implementation of reservations for Muslims, should clarify his current stance. Despite having governed for the last 10 years, Prime Minister Narendra Modi's lack of significant achievement proves that he is a failed leader. साथ ही साथ जैसे मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको बताया कि एच डी देवगौड़ा से संबंधित ही प्रश्न डाल देते हैं और डालना वाजिब ही है कि वो जनता दल सेक्युलर के वो नेता एच डी देवगौड़ा जिन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में इसे लागू किया, वो अब भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में है और चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो ऐसे में क्या एच डी देवगौड़ा का जो स्टैंड है वो उनका, उनकी जो सोच है क्या वो बदल चुकी है? क्या उनका जो स्टैंड है आरक्षण को लेकर अब वो पलट चुका है? ये तमाम सवाल है जो सिद्धारमैया ने एक के बाद एक ट्विटर पर, सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट किया है और सवाल पूछा है प्रधानमंत्री Modi से। न केवल सवाल पूछा है बल्कि जनता को वो सच्चाई दिखाने का काम किया है जिसे प्रधानमंत्री narendra modi न केवल छुपाने का काम कर रही है बल्कि लगातार जनता को भ्रमित करने का काम कर रही है। क्योंकि हमें पता है कि मुद्दे तो है नहीं, कभी इनकी बौखलाहट बयानबाजी में दिख जाती है तो कभी इनके चाल चरित्र में दिख जाती है। देखा होगा आपने कभी श्री राम की तस्वीर लगाकर इनके नेता अश्लील डांस करवा कर रहे हैं ताकि इनको वोट प्राप्त मिल जाए। कभी नवनीत राणा जैसी नेत्री जो है ये बात कह देती है कि कोई लहर नहीं है जी, काम करो, काम करोगे तभी वोट मिलेगा। जब इनके ग्राउंड पर जो नेता मौजूद है उनको ये सच्चाई पता है तो प्रधानमंत्री Modi इससे कैसे अनभिज्ञ होंगे? जाहिर तौर पर वो भी इस बात से खासा परिचित है कि देश में कोई भी लहर नहीं है और अगर इस बार चुनाव जीतना है तो काम तो उन्होंने किए ही नहीं कि वो गिनवाएंगे, और काम जो किए हैं वो भी क्या उल्टे काम किए हैं, ये भी आप भली भांति परिचित है। अब ऐसे में उनके पास एक ही बचता है, वो है जाति। और देश में, भारत में खास तौर पर किस प्रकार से जातिगत आधार पर मतदान होते हैं, किस प्रकार से जाति, कास्ट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर बन के उभर आती है, ये किसी से छुपा नहीं है। तो इसीलिए प्रधानमंत्री narendra modi ने इस कास्ट पर, इस जाति फैक्टर को जोरदार प्रहार बनाकर अपना एक शिकंजा डाला है और साथ ही इस कास्ट के बिहाफ पर ही देश को तोड़ने का काम जो भारतीय जनता पार्टी कर रही है, एक समुदाय को दूसरे समुदाय से नफरत फैलाने का, शत्रुता कराने का जो काम कर रही है, वो अपने आप में प्रधानमंत्री narendra modi पर प्रश्न चिन्ह डाल, डालता है। narendra modi की सरकार भारतीय जनता पार्टी के चाल चरित्र और उनके रवैये, कार्यशैली, तमाम चीजों को कटघरे में खड़ा कर देता है। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न और सबसे समझने मंथन करने वाली चीज है कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी इतनी नीचता पर उतर आई है कि उसे इतने बड़े तथ्यों को जो सामान्य तौर पर सबको मालूम होता है, जरूरी नहीं आपको इसमें विशेषज्ञ होने की जरूरत है और आप तो देश के प्रधानमंत्री हैं, तो क्या आपको ये सारे तथ्य नहीं पता? और अगर पता है तो क्या आप देश को भ्रम करने, भ्रमित करने का काम कर रहे हैं? दोनों ही केसेस अगर देखें तो सचमुच चिंताजनक है और सचमुच आज देश की स्थिति जिस प्रकार से बनी हुई है उसमें प्रधानमंत्री narendra modi का एक बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि लगातार नफरत जो फैल रही है, एक समुदाय दूसरे समुदाय से नाराज चल रहा है, ऐसे में किसी भी देश की प्रधानमंत्री का ये कर्तव्य बनना चाहिए कि वो देश को जोड़ने की बात करे, संप्रभुत्वता की बात करे, एकता की बात करे, भाईचारे की बात करे, लेकिन विष घोलने का काम कर रहे हैं प्रधानमंत्री narendra modi. उम्मीद है कि इस वीडियो के जरिए आपको वो समझ आ गया होगा जो आपसे छुपाया जा रहा था। कर्नाटक में आरक्षण की स्थिति भी साफ हो गई होगी और कांग्रेस को लेकर जो घेराव प्रधानमंत्री Modi और भारतीय जनता पार्टी नफरत और झूठ फैलाने का काम कर रहे हैं वो भी अब साफ हो गया होगा। कमेंट सेक्शन के जरिए बताइए आपकी क्या राय है, कोई प्रश्न है, कोई राय है, बताइए मुझे। और ये वीडियो में आप क्या समझे और क्या चीज अच्छी लगी वो भी बताइए, कुछ सुधार की जरूरत है तो वो भी बताइए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मिलती हूँ आपसे ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए the news launcher को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।